नमस्कार, मेरा नाम प्रमोद गुप्ता है और आप देख रहे हैं जौनपुर न्यूज़। जिला पंचायत और ब्लॉक प्रमुख चुनाव से ठीक पहले शासन ने जौनपुर जिले में नए एसपी की तैनाती की है। वर्ष दो हज़ार उन्नीस बाईस के तेज तर्रार आईपीएस अजय कुमार साहनी को जिले का नया एसपी बनाया गया है। वहीं मौजूदा एसपी राजकरण नैयर की जगह लेंगे। आईपीएस अजय साहनी इससे पहले मेरठ में एएसपी के पद पर थी। इसी वर्ष जारी फेम इंडिया मैगजीन की ओर से देश के पचास सर्वश्रेष्ठ आईपीएस में यूपी से छह आईपीएस का नाम चुना गया था। इसमें आईपीएस अजय साहनी भी शामिल हैं। मूल रूप से महाराजगंज जिले के निवासी अजय साहनी की पहचान एनकाउंटर स्पेशलिस्ट के रूप में भी है। वर्ष दो हज़ार सोलह में सिद्धार्थनगर जिले में तैनाती के दौरान कुख्यात बावरिया गिरोह के कई सदस्यों को पुलिस ने सीधी मुठभेड़ में पकड़ा था। इस मुठभेड़ में एक गोली उनके जैकेट पर भी लगी थी। वह सिद्धार्थनगर के अलावा बिजनौर, आजमगढ़, अलीगढ़, बाराबंकी जिले में भी एसपी रह चुके हैं। एसपी राजकरण नैयर ने मल्हनी विधानसभा के उपचुनाव से ठीक पहले गत वर्ष अगस्त में कार्यभार संभाला था। चर्चा है कि राजकरण नैयर खुद जिले से हटना चाहते थे। इसके लिए उन्होंने व्यक्तिगत कारण बताते हुए शासन से अनुरोध भी किया था। पिछले दिनों यह मामला काफ़ी सुर्खियों में भी रहा। अजय साहनी आजमगढ़ में लगातार एनकाउंटर किए थे और अपराध पर लगाम लगाई थी। एक तरफ आम जनता साहनी के पक्ष में थी तो भाजपा ही उनके खिलाफ। इसी बीच शासन ने उनका तबादला अलीगढ़ कर दिया। यहां आते ही साहनी का काम करने का अंदाज वही रहा और यहां भी उन्होंने एक के बाद एक कई एनकाउंटर को अंजाम देकर पुलिस का इकबाल जनता में कायम किया। यहां उन्होंने सात कुख्यात को एनकाउंटर में ढेर किया, जबकि बत्तीस को घायल हालत में गिरफ्तार किया गया। हालांकि अलीगढ़ की पारी भी ज़्यादा लंबी नहीं चल सकी और यहां से उनका ट्रांसफ़र लखनऊ पीएससी के लिए कर दिया गया। पीएससी में रहते हुए उनका ट्रांसफ़र बाराबंकी के लिए किया गया। बाराबंकी के एसपी सतीश कुमार को शासन ने दरोगा के कारोबारी से पैंसठ लाख रुपए रिश्वत मांगने के आरोप में लापरवाही बरतने पर सस्पेंड कर दिया था। ऐसे में चुनाव के बीच में ही अजय साहनी को जौनपुर एसपी की जिम्मेदारी सौंपी गई है। इससे पहले अजय साहनी मेरठ, बाराबंकी, बिजनौर, सिद्धार्थनगर जिले के कप्तान और बुलंदशहर में एसपी सिटी की जिम्मेदारी संभाल चुके हैं।
I P S Ajay Sahni social media पर भी काफ़ी सक्रिय रहते हैं। हर छोटे मुद्दे पर अपनी राय तो रखते ही है, पुलिस की तमाम कार्रवाई को लेकर भी सोशल मीडिया पर अपडेट करते रहते हैं। सोशल मीडिया पर उनके फॉलोअर्स की संख्या भी काफ़ी ज़्यादा है।